नमस्कार दोस्तों, मैं हूं MANOJ KUMAR और आज मैं बात करने वाला हूं वीबीए बेसिक का Part-2 के बारे में, ठीक है। तो फर्स्ट पार्ट में हम लोगों ने देखा था कि से हेलो का बटन जो है किस तरह से वीबीए में स्टार्ट करते हैं। जैसे ही आप इसको प्रेस करते हैं तो आपको हेलो का मैसेज आता है। और आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे cell value, cell value को किस तरह से चेंज करते हैं, ठीक है। तो इस वैल्यू को जैसे मैं यहाँ पे हायर बटन प्रेस करूँ तो ये वैल्यू जो है बढ़ जाएगा, इसके नेक्स्ट नंबर आ जाना चाहिए, या लोअर वैल्यू प्रेस करूंगा तो किस तरह से इसका वैल्यू घटना चाहिए, ठीक है। तो पूरा बात आज के वीडियो में डिस्कस करने वाला हूँ, ठीक है। तो चलिए चलता हूँ, यहाँ पे ऑलरेडी बटन किस तरह से बनाते हैं वो ऑलरेडी मैं फर्स्ट वीडियो में डिस्कस कर चुका हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे ऑलरेडी एक बटन बना हुआ है और मुझे एक और बटन बनाना है। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से इस बटन को आप कॉपी कर लीजिए, ठीक है। कॉपी करने के बाद क्या करो, यहाँ पे आप पेस्ट कर दो, ठीक है। तो यहाँ पे अभी क्या हो गया, दो बटन हो गया मेरे पास, ठीक है। तो अभी यहाँ पे एक बटन हायर के लिए कर रहा हूँ, एक बटन लोअर के लिए। जैसे लोअर के लिए करूंगा तो यहाँ पे एडिट टेक्स्ट वैल्यू करूंगा। तो एडिट टेक्स्ट वैल्यू करने के बाद जो आप इसको एडिट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे एडिट करना है तो इस वैल्यू को मैं क्या लिख रहा हूँ, लोअर, ठीक है। तो इस बटन का नाम दे दिया हूँ लोअर, ठीक है। तो फर्स्ट बटन हो गया मेरा हायर और सेकेंड बटन हो गया नाम लोअर, ठीक है। तो दो बटन का मैं नेम ऑलरेडी लिख चुका हूं। लिखने के बाद अभी क्या करना, मुझे चाहिए कि इस बटन को प्रेस करने से ये वैल्यू बढ़ना चाहिए और लोअर बटन प्रेस करने से ये वैल्यू क्या होना चाहिए, घटना चाहिए, ठीक है। तो इसके लिए जो हम लोग वीबीए प्रोग्रामिंग करेंगे वो किस तरह से करेंगे, तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, आ, उसके लिए हम लोग जाएंगे फर्स्ट डेवलपर टैब में, ठीक है। अगर आपके पास इस रिबन बार में डेवलपर टैब नहीं है तो ये किस तरह से हम डेवलपर टैब यहाँ पे लाते हैं वो सभी मैं पूरा डिटेल में फर्स्ट वीडियो में बताया हूँ Part-1 में, तो आप Part-1 का वीडियो देख सकते हो और जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी दिया हुआ है, तो वहाँ से आप Part-1 का वीडियो वहाँ से देख सकते हो, ठीक है। तो चलिए चलते हैं, मैं डेवलपर टैब में गया हूँ। डेवलपर टैब में जाने के बाद यहाँ पे क्या है, विजुअल बेसिस, विजुअल बेसिस पे आप क्लिक करेंगे तो क्लिक करेंगे, देखिए क्या है, यहाँ पे जो फर्स्ट वीडियो का जो मैसेज था, प्रोग्रामिंग था, वहाँ पे ऑलरेडी यहाँ पे आ चुका है मैसेज बॉक्स में से हेलो करके, ठीक है। मॉड्यूल 1 लिखा हुआ है। अभी क्या करना है, इसके लिए मुझे एक और मॉड्यूल ऐड करना पड़ेगा नेक्स्ट प्रोग्रामिंग के लिए। तो मॉड्यूल यहाँ पे 1 है, यहाँ पे आप क्या करोगे, इंसर्ट में जाएंगे और इंसर्ट में जाने, जाने के बाद यहाँ क्या है, मॉड्यूल, ठीक है। जैसे आप मॉड्यूल पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे क्या हो गया, देखिए मॉड्यूल 2 जो है यहाँ पे आ गया ऑटोमेटिक, ओके। तो मॉड्यूल 2 में मुझे क्या करना है, प्रोग्रामिंग करना है। किसके लिए प्रोग्रामिंग करना है, हायर के लिए और लोअर के लिए। तो आप यहाँ पे लिख दो, क्या लिखेंगे, सब, क्या पहले L O W E R, lower, lower के लिए मैं प्रोग्रामिंग कर रहा हूँ, ठीक है। इतना करने के बाद आप क्या करो, आ, क्या लिखेंगे प्रोग्रामिंग इसके लिए, देखिए मैं सिंपल सा लिख रहा हूँ रेंज। रेंज मेरा क्या था, यहाँ पे रेंज क्या था, ई फोर, ई फोर लिख रहा हूँ और इसको जो लिखूंगा डबल कोट के अंदर ही लिखूंगा। ई फोर जो है डबल कोट के अंदर आएगा और इसको जो है आप क्लोज कर दीजिए। इसके बाद लिख लेंगे डॉट वैल्यू, ओके, वैल्यू लिखा। मैं ई फोर यहाँ पे क्यों लिखा हूँ, ठीक है, ई फोर यहाँ पे क्यों लिखा हूँ, रेंज ई फोर क्यों लिखा हूँ, देखिए क्या है। अगर आप यहाँ पे जाओगे तो देखिए यहाँ पे आपका जो है ये जो डेटा मुझे इसको बढ़ाना है तो ये देखिए ई और ये फोर, तो इसीलिए मैं इस यहाँ पे लिख रहा हूँ ई फोर। ओके, ई फोर जैसे ही लिखा हूँ, ठीक है, ई फोर लिखने के बाद क्या है, ई फोर लिखने के बाद नेक्स्ट क्या करना है, देखिए नेक्स्ट में आ, फिर से मैं इसको इक्वल टू लिख रहा हूँ, ई फोर इक्वल टू, और यहाँ पे ई इसको जो है सेम वैल्यू को मैं क्या कर रहा हूँ, कॉपी कर रहा हूँ। कॉपी करके आप यहाँ क्या करो, पेस्ट कर दो, ठीक है। अभी क्या होना चाहिए, ई फोर का जो वैल्यू होना चाहिए लोअर वैल्यू में एक कम होना चाहिए, यहाँ पे यहाँ पे है जितना वैल्यू उससे कम होना चाहिए, तो यहाँ पे आप लिख दो माइनस वन। ओके, तो ये हो गया हमारा लोअर के लिए, ठीक है। तो आप क्या किए, क्या लिखा, सब लोअर के लिए range E four dot value equal to range E four minus one, ठीक है। आप माइनस वन वैल्यू आप क्या कर दिए, कम कर दिए, ठीक है। तो ये तो हो गया प्रोग्राम लोअर के लिए। सेम वे हायर के लिए भी लिखना है तो आप सेम इसी को जो है कॉपी कर दीजिए, ठीक है। कॉपी करने के बाद आप क्या करो, यहाँ पे पेस्ट कर दो। ओके, पेस्ट करने के बाद यहाँ पे भी लोअर, यहाँ पे भी लोअर, होता नहीं चलेगा, एक हायर के लिए कर रहा हूँ, इसको मैं नाम चेंज कर रहा हूँ H G H higher. Okay, इसको हायर के लिए, और हायर वैल्यू जब भी चेंज करूंगा तो यहाँ पे क्या होना चाहिए, वन वैल्यू यहाँ पे प्लस होना चाहिए, यहाँ पे आप चेंज चेंज कर दो, ठीक है। तो ये हो गया आपका प्रोग्रामिंग। अगर आपको सेव करना तो इसको सेव कर दीजिए, ठीक है। उसके बाद हम लोग चलेंगे सीट पे, ठीक है। सीट पे चलेंगे तो देखिए क्या होता है, यहाँ पे जो है मतलब कि हायर के लिए प्रोग्राम में लिख चुका हूँ, लोअर के लिए प्रोग्राम में लिख चुका हूँ, ठीक है। अभी हम लोग इस दोनों बटन को क्या करेंगे, यहाँ पे माइक्रो असाइन करेंगे। माइक्रो असाइन किस तरह से करेंगे, आप यहाँ पे क्या करो, इसको सेलेक्ट करके राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पे है असाइन माइक्रो करके आप यहाँ क्लिक कीजिए। तो यहाँ पे जो है क्या आ रहा है, हायर के लिए, हायर के लिए हम लोग क्या नाम दिए थे, हायर, इसको आप सेलेक्ट कीजिए। सेलेक्ट करने के बाद ओके कर दीजिए। ओके, उसके बाद लोअर के लिए भी असाइन किया था, यहाँ पे लोअर के लिए आप राइट क्लिक करो और यहाँ पे असाइन माइक्रो में जाइए और यहाँ पे क्या बटन है, यहाँ पे लोअर के लिए क्या प्रोग्राम किए थे, लोअर किए थे, लोअर आप सेलेक्ट कर लीजिए। सेलेक्ट करने के बाद आप क्या कीजिए, इसको ओके प्रेस कीजिए। अभी देखिए ये काम कर रहा है कि यहाँ पे कितना लिखा हो, टू लिखा हो। अगर यहाँ पे हायर को अभी देखिए प्रेस कर रहा हूँ, बट इसको प्रेस कर रहा हूँ, देखिए क्या वैल्यू चेंज हो गया। जैसे आप इसको जो है प्रेस करेंगे आपका जो सेल का वैल्यू जो है चेंज होता रहेगा। ओके, अगर लोअर के लिए वही बात करें, इसका वैल्यू घटाना है, आप लोअर बटन पर क्लिक करो, देखो आपका सेल का वैल्यू जो है कम होता जा रहा है, ठीक है। तो किस तरह से हम लोग cell Value को चेंज करते हैं एक सिंपल सा VBA प्रोग्रामिंग के द्वारा, वो आप देख चुके हैं, ठीक है। क्या प्रोग्रामिंग किया, किस तरह से किया, पूरा डिटेल में बताया हूँ, ठीक है। तो VBA में जाने के बाद आप क्या प्रोग्रामिंग किए, लोअर के लिए किए, हायर के लिए, और मॉड्यूल वन में जो है हम लोग वो भी देखे थे, मॉड्यूल वन में बॉक्स वन के लिए जो कि फर्स्ट वीडियो में दिखाया था।
ये सेकेंड वीडियो मॉड्यूल टू किस तरह से ऐड किए और लोअर हायर के लिए देखे, ठीक है। तो सभी प्रोग्राम में आप देख चुके हो और ये किस तरह से फंक्शन काम कर रहा है हायर, तो बटन का Change cell Value, मतलब सेल का वैल्यू किस तरह से आप चेंज करवा रहे हो यहाँ पे। क्लियर है, पता चल गया आपको किस तरह से हम लोग cell Value चेंज करेंगे VBA कोड की मदद से। और ठीक है, तो इस वीडियो में क्या-क्या आपने सीखा कि एक हायर के लिए किस तरह से जो है प्रोग्राम ऐड करते हैं, लोअर के लिए किस तरह से किए, और यहाँ पे एक बटन दूसरे बटन को कॉपी कर से किस तरह से किए, ठीक है। तो बस इस वीडियो में बस इतना ही, और मिलते हैं कुछ न्यू आइडिया न्यू ट्रिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू।